हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की और भारतीय इतिहास के अंतर्गत हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था और खिलजी वंश की चर्चाएं कर रहे थे। सबसे पहले हमने देखा था जलालुद्दीन जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में चर्चाएं की। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में चर्चाएं करने के पश्चात हमने देखा अलाउद्दीन खिलजी शासक बन जाता है। अलाउद्दीन खिलजी को मारकर कौन अलाउद्दीन खिलजी जाता है, उसके बेटे को मार देता है, जलालुद्दीन बेटे को मार देता है और उसके बाद यह वास्तविक रूप से जाता है अलाउद्दीन खिलजी के वंश का। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी पढ़ रहे थे हम, क्या पढ़ रहे थे भाई? अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में चर्चाएं कर रहे थे। और अलाउद्दीन खिलजी का जो शासनकाल देखा था हमने बारह सौ छियानवे से लेकर बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह तक, तेरह सौ सोलह तक इसका शासनकाल देख चलेगा। तो हम बात कर रहे हैं भाई अलाउद्दीन खिलजी और अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हमने काफ़ी कुछ चर्चाएं कर ली थी। किस प्रकार से इसने अपना शासन का संचालन किया था। शासन का संचालन करने के साथ साथ चलेगा, शासन संचालन करने के साथ साथ ये वास्तविक शासक बन जाता है। यहाँ पर शासक बन जाता है जलालुद्दीन खिलजी मारकर और इसके बेटे को भी मार देता है और उसकी माँ से ये क्या कर लेता है, विवाह कर लेता है। और विवाह कर लेने के पश्चात कहा जाता है अब कंडीशन क्या होती है, ये शासक बनता है। शासक बनने के पश्चात कई सारी उपाधियां धारण करता है। कई सारी उपाधियां धारण करने के साथ ये क्लास में हम चर्चाएं कर चुके थे ज़्यादातर। और आज इसके विजयों की बात करेंगे, आज इसकी विजयों का उल्लेख करेंगे या विजय कौन कहाँ कहाँ किस प्रकार से इसने विजय प्राप्त कर दी की थी की बात करें तो यहाँ पर जो चर्चाएं करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी की क्या विजय अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा कौन कौन सी विजय प्राप्त की गई। एक ही लिख देता हूँ, अलाउद्दीन खिलजी को थोड़ा शॉर्ट में लिख देता हूँ मैं, अलाउद्दीन खिलजी की विजय। अलाउद्दीन खिलजी की विजय के बारे में बात कर रहे हैं, किस किस को जीता था, किस किस की बात करें या आक्रमण कर सकते हैं। सर्वप्रथम बात करें प्यारे दोस्तों, कहा जाता है देवगिरी पर विजय प्राप्त करता है। क्या करता है? देवगिरी पर विजय प्राप्त करता है। और देवगिरी पर विजय प्राप्त करने का जो श्रेय दिया जाता है इसको बारह सौ चौरानवे में देवगिरी पर विजय प्राप्त करता है। पर देवगिरी पर देवगिरी पर विजय प्राप्त करता है। क्या करता है? विजय प्राप्त करता है। ये करता है भाई बारह सौ चौरानवे में। कब करता है भाई? बारह सौ चौरानवे में कहा जाता है ये प्रथम विजय मानी जाती है इसकी, और देवगिरी पर विजय प्राप्त कर लेता है। वैसे तो कहा जाता है कि इसके पहले भी ये जब जलालुद्दीन के टाइम पे काफ़ी सारी विजय का उल्लेख किया जा सकता है इसके, और उसके टाइम पर भी विजय प्राप्त कर ली थी, लेकिन लेकिन यहाँ पर जो देवगिरी है इसको जीत लेता है और जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लेने का कार्य द्वारा किया जाता है। और बात करें तो गुजरात विजय, गुजरात विजय कहा जाता है कि बारह सौ अंठानवे में करता है ये गुजरात विजय। किसकी बात करें भाई? गुजरात विजय। दूसरी विजय की बात करें गुजरात विजय, गुजरात गुजरात पर विजय प्राप्त करता है, गुजरात पर विजय, गुजरात विजय प्राप्त करता है, ये करता है बारह सौ अंठानवे ईस्वी में। कब करता है? बारह सौ अंठानवे ईस्वी में। कब करता है भाई? बारह सौ अंठानवे ईस्वी में। लेकिन आशीर्वादी लाल इसको जो सन मानते हैं ये बारह सौ निन्यानवे को मानते हैं। कौन मानते हैं? बारह सौ निन्यानवे में कौन मानते हैं? आशीर्वादी लाल, आशीर्वादी लाल को कौन सा सन मानते हैं? आशीर्वादी लाल सन इसको बारह सौ निन्यानवे में मानते हैं। कहा जाता है गुजरात के सोमनाथ मंदिर को लूटता है इस समय। को लूटता है भाई, सोमनाथ मंदिर को लूटता है, और सोमनाथ मंदिर में लूट कर कहा जाता है कि सोना प्राप्त करता है। यहाँ से क्या प्राप्त करता है? सोना प्राप्त करने का कार्य करता है अलाउद्दीन। और सोमनाथ के मंदिर को लूटने पर कहा जाता है कि यहाँ पर दो सेनापति थे इसके। कितने थे? दो सेनापति थे। और यहाँ पर इसके मुख्य दो सेनापति कौन कौन से थे ध्यान रखिए, एक तो नुसरत खां और एक उलगू खां। कौन था? नुसरत खां, नुसरत नुसरत खां व उलुगू खां, उलुगू खां इसके मुख्य सेनापति थे। क्या थे ये? मुख्य सेनापति थे ये। क्या थे भाई ये? के सेनापति थे। किसके सेनापति थे? अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति हुआ करते थे दोनों, नुसरत खां और उलगू खां। इसे कहा जाता है इस गुजरात विजय का इसी को दिया जाता है। इसके बाद कहा जाता है कि गुजरात गुजरात विजय का श्रेय इन्हीं को दिया जाता है। गुजरात विजय कहा जाता है कि नुसरत खां और उलगू खां वर्सेज कौन लड़ता है, इसमें इसमें चर्चाएं करें तो नुसरत खां वर्सेज जो लड़ता है प्यारे दोस्तों, इसमें किस किस के बीच होता है? एक तो नुसरत खां, नुसरत खां वह कौन था? एक उलुगू खां, उलुगू खां, ठीक है। ये सेनापति थे किसके? वर्सेज कौन था इसका? कर्ण बघेला, कर्ण कर्ण बघेला, यहाँ का जो शासक हुआ करता था प्यारे दोस्तों कर्ण बघेला था। और कर्ण बघेला, कर्ण बघेला की इसकी पत्नी थी, इसकी पत्नी थी कमला देवी, कमला देवी। और इसकी पुत्री थी, इसकी पुत्री थी, उसका नाम क्या था भाई? देवल देवी, देवल देवी। क्या नाम था? देवल देवी। और इस कर्ण बघेला की जो थी इसकी पत्नी तो कर्ण बघेला की कौन थी? यह कमला देवी थी। और इसकी पुत्री कौन थी भाई? देवल देवी इसकी पुत्री थी। और कहा जाता है कि ये दोनों इसको जीत लाते हैं और इनको दोनों को बंदी बनाकर कहाँ ले जाते हैं? इसको बंदी बनाकर किसको लाकर दे देते हैं? अलाउद्दीन खिलजी को, अलाउद्दीन खिलजी को लाकर दे देते हैं। किसको? एक एक को दे देते हैं। इनको बंदी बनाकर बंदी बना लिया गया और बंदी बनाकर इसको तो मार देते हैं, यहाँ पर इसको मौत के घाट उतार देते हैं। मौत को घाट उतार देने के पश्चात कहा जाता है इसी युद्ध के दौरान, कौन से युद्ध के दौरान भाई? गुजरात विजय के दौरान इनको बंदी बना लिया जाता है। और बंदी बना लेने के पश्चात इनको बंदी बनाकर कहाँ पर? अलाउद्दीन को सौंप दिया जाता है। अलाउद्दीन को सौंप देने के पश्चात कहा जाता है कि इस कमला देवी से तो बंदी बना लिया, ठीक है, बंदा बंदी बना लिया गया। और बंदी बना लेने के पश्चात कहा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी कमला देवी से तो अलाउद्दीन खिलजी खुद विवाह कर लेता है और इसकी पुत्री देवल देवी से अपने पुत्र खिज्र खां का विवाह करवा देता है। का विवाह करवा देता है भी, इससे तो खुद विवाह कर लेता है, अपना सतुना कर लेता है और इससे अपने बेटे का सतुना कर देता है। सीधी सी बात है कि ये यहाँ से इन दोनों को बंदी बनाकर लेकर आते हैं। बंदी बनाकर लेकर आने के पश्चात कहा जाता है कि दोनों के साथ, एक के साथ तो अलाउद्दीन खिलजी यानी कि एक ही विवाह कर लेता है और दूसरी के साथ अपने पुत्र का विवाह करवा देता है। ये दोनों ध्यान रखना है आप। चलिए तो नेक्स्ट बात करते हैं फिर दोस्तों, नेक्स्ट कमला देवी अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी कमला देवी से विवाह कर लेता है, विवाह कर लेता है, ठीक है। और अपने पुत्र अपने पुत्र अलाउद्दीन खिलजी का पुत्र था, का एक पुत्र था जिसका नाम था खिज्र खां। क्या नाम था भाई? खिज्र खां, खिज्र खां। और इस खिज्र खां का विवाह किसके साथ कर देता है? खिज्र खां का विवाह देवल देवी के साथ कर कर देता है, देवल देवी से करता है, ठीक है। अर्थात दोनों को क्या मिलेगी, लुगाइयाँ मिलेगी। अब कंडीशन क्या हो जाती है, यहाँ दोनों का विवाह हो जाता है और विवाह हो जाने के पश्चात क्या कंडीशन होती है, ये दोनों के साथ शादी कर दी जाती है। और इसी दौरान क्या होता है भाई, इसी दौरान आपको पता है कि नुसरत खां के द्वारा, इसी आक्रमण के दौरान नुसरत के खां के द्वारा एक हजार दिनार में मलिक काफूर नामक एक हिंदू हिजड़े को खरीदा गया था। तो कहा जाता है हिजड़ा था भाई ये, और मलिक काफूर एक बहुत अच्छा सेनापति भी बना, फिर बाद में जाकर तो प्रधान सेनापति भी नियुक्त कर देता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। नुसरत खां के द्वारा एक मलिक काफूर नामक हिजड़े को खरीदा जाता है। यहाँ पर इसी दौरान इस और इसी युद्ध के दौरान जब खरीद लिया जाता है, खरीद कर लाकर उसको अलाउद्दीन खिलजी के सामने किया जाता है और अलाउद्दीन खिलजी उसे अपना प्रधान नियुक्त कर देता है। और दक्षिण भारत का अभियान का श्रेय जो दक्षिण भारत में जो विजय प्राप्त करता है अलाउद्दीन खिलजी, तो ये मलिक काफूर नामक हिजड़े को श्रेय दिया जाता है। ज़्यादातर जो विजय है वो मलिक काफूर के द्वारा ही जीती जाती है। एक बहुत अच्छा सेनापति हुआ करता था भाई, तो ये ध्यान रखना है। यहीं से यहीं से ध्यान रखना है, यहीं से किसको प्यारे दोस्तों, मलिक काफूर नामक किन्नर को एक हजार दिनार में मलिक काफूर मलिक काफूर नामक किन्नर को एक हजार दिनार में एक हजार दिनार में नुसरत खां द्वारा नुसरत खां द्वारा खरीद लिया जाता है, ठीक है, खरीद लिया गया। और कहा जाता है कि ये नुसरत खां द्वारा खरीदा गया। उसके बाद इसको जो प्यारे दोस्तों इसको जो नाम दिया जाता है इसे एक हजारी दिन एक हजार दिनारी के नाम से भी जाना जाता है। तो मलिक काफूर को क्या कहा जाता है, इसका उपनाम की बात करें, उपनाम तो एक हजार दिनारी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एक हजार दिनारी, एक हजार दिनारी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है भाई? एक हजार दिनार में इसको खरीदा गया था, इस कारण इसे क्या कहा जाता है, इसका उपनाम है एक हजार दिनारी भी कहा जाता है। किसको? मलिक काफूर। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको प्यारे साथियों। तो कहा जाता है कि यहाँ पर तो खरीद लेता है, खरीद लेने के पश्चात क्या कंडीशन होती है, खरीद लेने के पश्चात अब कहाँ ले जाता है इसको, अलाउद्दीन खिलजी के पास पेश कर देता है। इसी के पास इसी के बाद कहा जाता है नेक्स्ट विजय को उल्लेख करें तो इसके बाद ये तेरह सौ एक में, कब की बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों? तेरह सौ एक में रणथंभौर पर विजय कर, इस पर विजय प्राप्त करता है। तेरह सौ एक में रणथंभौर पर विजय प्राप्त करता है। तेरह सौ एक में रणथंभौर पर जब विजय प्राप्त करता है, इस समय यहाँ का शासक कौन था? हमीर देव चौहान था। कौन था? हमीर देव चौहान था। और इसी समय नुसरत खां की मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है भाई इसी आक्रमण के समय, यानी कि तेरह सौ एक के रणथंभौर आक्रमण के दौरान ही नुसरत खां की मृत्यु हो जाती है। अब यहाँ पर रणथंभौर के दुर्ग को घेर लिया जाता है। रणथंभौर का दुर्ग राजस्थान में सवाई माधोपुर जिले में पड़ता है प्यारे दोस्तों। रणथंभौर पर आक्रमण करता है और रणथंभौर पर आक्रमण करने के पश्चात अलाउद्दीन खिलजी इस दुर्ग को घेर लेता है और कई दिनों तक घेरा डाले रखता है। जब इसको सफलता नहीं मिलती तो अलाउद्दीन खिलजी कहा जाता है लगभग आठ महीने तक यहाँ पर घेरा डाले रखता है और घेरा डाले रखता है तो यहाँ का शासक हुआ करता था कौन? हमीर देव चौहान। हमीर देव चौहान के बारे में कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या कि अपने जीवन काल में सत्रह युद्ध लड़े, जिसमें सोलह युद्धों में विजयश्री को प्राप्त किया है। क्या सोलह युद्धों में विजयश्री को प्राप्त किया है। और हमीर एक हटी यानी कि योद्धा था भाई, बहुत खतरनाक वाला योद्धा था। इतना खतरनाक था कि अपने एक बार क्या है कि राज दरबारियों ने या फिर उनके द्वारपालों ने दरवाजा खोलना, यानी कि दुर्ग के शिकार खेल कर आ रहा था वो, दुर्ग के दरवाजे बंद कर रखे थे, तो बंद कर रखे थे तो कहा जाता है उन्होंने थोड़ी सी देरी कर दी खोलने में, तो उसके जमगी जिद जमगी कि अब तो की घोड़ा सीधा पहाड़ी पे से चढ़ेगा। कहा जाता है प्यारे दोस्तों उसने अपना घोड़ा सीधा पहाड़ी पे से ऊपर दुर्ग में ले गया, सीधा गेट में से नहीं घुसाया, घोड़ा कहाँ से ले गया? पहाड़ी पे से। इतना जिद्दी था और इसी के लिए कई सारे दोहे भी प्रचलित है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना इस समय कहाँ पर की बात करें प्यारे दोस्तों। अब हम बात करने जा रहे हैं किसकी? रणथंभौर विजय की। रण रणथंभौर रणथंभौर अभियान या विजय, रणथंभौर विजय। रणथंभौर कहाँ पड़ता है ये? सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर में पड़ता है। सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर कहाँ पड़ता है? राजस्थान। ये रणथंभौर विजय प्राप्त करता है। रणथंभौर में क्या करता है ये, कब करता है? तेरह सौ एक में। ठीक है, इस समय तेरह सौ एक में विजय प्राप्त करता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी। एके वर्सेज कौन होता है यहाँ का? हमीर देव चौहान। कौन? हमीर देव चौहान। कौन था यहाँ का शासक भाई? हमीर देव चौहान यहाँ का शासक था। इसमें कौन विजय होता है? इसमें विजय हो जाता है आपका दोनों के बीच में भयंकर युद्ध होता है। और इसी दौरान राजस्थान का प्रथम साका माना जाता है जो हमीर रणथंभौर दुर्ग माना जाता है, हमीर देव की पत्नी रंगा देवी के नेतृत्व में किया गया था। के नेतृत्व में किया गया था भाई, राजस्थान के इतिहास की दृष्टि से देखा जाए तो हमीर देव की पत्नी जो रंगा देवी थी के नेतृत्व में किया गया था। यह हमीर देव चौहान कहा जाता है कि इसके हाथों नहीं मारा गया था, ये अपने सिर को काट कर शिव को समर्पित कर देता है। इसको पता चल जाता है कि वीरांग ये जो इसकी रानियां हैं जोहर कर लेती है, उसके पश्चात ये खुद अपने शीश को काट कर कहाँ पर चढ़ा देता है, भगवान शिव को चढ़ा देता है। कौन? हमीर देव चौहान। या अलाउद्दीन के द्वारा मारा नहीं गया, लेकिन क्या होता है कि रंगा देवी के नेतृत्व में जोहर किया जाता है। जोहर करने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर ये वीरगति प्राप्त हो जाता है। यहाँ पर इसके कुछ सैनिक थे जिसके द्वारा ये कूटनीति से अपनी ओर मिला लेता है। कौन? रणमल और रतिपाल को अपनी कूटनीति से कहा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी अपनी ओर मिला लेता है। जब इसको दुर्ग की भेदता पार नहीं लगती तो दुर्ग की भेदता पार नहीं लगती तो रणमल को मिलाता है। रणमल को सवाई माधोपुर की जागीर देने की यानी कि रणथंभौर की जागीर देने की बात करता है, जबकि रतिपाल को कौन सी जागीर देने की बात करता है, बूंदी की जागीर देने की बात कहता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। ये झांसा देकर ऐसी कूटनीति चलकर ये अपनी संधि के बहाने उन दोनों को अपने और मिला लेता है। और इसी के चलते हुए प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि ये आक्रमण कौन जीत जाता है, अलाउद्दीन खिलजी जीत जाता है। चलिएगा और बात करें रणथंभौर विजय। रणथंभौर तेरह सौ एक में होती है और उसके पश्चात भाई इसके बाद जो करता है चित्तौड़गढ़ विजय। चित्तौड़गढ़ विजय पर चित्तौड़ पर आक्रमण करता है। चित्तौड़ पर आक्रमण, किस पर आक्रमण करता है? चित्तौड़ पर आक्रमण, चित्तौड़ पर आक्रमण, चित्तौड़ पर आक्रमण। और चित्तौड़ की पद्मिनी की कहानी आपने सुनी है प्यारे दोस्तों। तेरह सौ तीन में करता है। कब करता है? तेरह सौ तीन में चित्तौड़ की पद्मिनी की कहानी आपने सुनी है। यहाँ का शासक अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी वर्सेज यहाँ का शासक कौन था भाई? राव रतन सिंह। कौन था? राव रतन सिंह। राव रतन सिंह यहाँ का शासक था। ठीक है, इस समय कौन थी इसकी पत्नी? कहा जाता है कि जो बहुत ही सुंदर थी और इसकी राघव चेतन के द्वारा कहा जाता है कि इसकी राघव चेतन को शरण दे देता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी। और राघव चेतन कहाँ जाकर अलाउद्दीन खिलजी के पास जाकर इसकी पूरी की पूरी कहानी सुना देता है। और इस समय क्या होता है कि अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इसके ऊपर को बंदी बना लिया जाता है। राव रतन सिंह को मिलने के बहाने आता है और मिलने के बहाने कहाँ पर? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में आता है और मिलने के बहाने इसको बंदी बनाकर ले जाता है। बंदी बनाकर ले जाकर कहा जाता है कि राव रतन सिंह के जो सेनापति थे यहाँ पर गोरा और बादल, कौन थे भाई? सेनापति की बात करें यहाँ पर, सेनापति की बात करें तो गोरा और बादल, गोरा बादल।
गोरा और बादल इसके सेनापति हुआ करते थे इस युद्ध में, और राव रतन सिंह के सेनापति थे गोरा और बादल के नेतृत्व में युद्ध लड़ा जाता है। युद्ध लड़ने के पश्चात जब इसको बंदी बनाकर राव रतन सिंह को ले जाता है अलाउद्दीन खिलजी, तो ये गोरा बादल इसके पास सूचना भेजते हैं कि आपको पद्मिनी के साथ, क्या इसकी पत्नी थी पद्मिनी, पद्मिनी को प्राप्त करना चाहता है। कौन प्राप्त करना चाहता है? पद्मिनी को प्राप्त करना चाहता है। इसकी पत्नी कौन थी? राव रतन सिंह की पत्नी थी पद्मिनी। कौन थी भाई? पद्मिनी। और पद्मिनी बहुत सुंदर थी भाई। पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए ये आक्रमण करता है, इसको प्राप्त करने के लिए, इसको प्राप्त करने के लिए, ठीक है। और भी कई सारे कारण रहे हैं। कहा जाता है कि इधर गुजरात पर भी अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार था, उधर दिल्ली पर भी गुजरात अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार था। तो गुजरात और मेवाड़ के बीच में, ठीक है, गुजरात और दिल्ली के बीच में ये मेवाड़ पड़ता था। मेवाड़ से इसकी सेना गुजरती थी, यहाँ के सैनिक इसको परेशान किया करता था। ये भी एक कारण था आक्रमण करने का। लेकिन कुछ इतिहासकार मानते हैं कि पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने इस पर आक्रमण किया था भाई। पद्मिनी मूवी भी देखी होगी आपने, यही अलाउद्दीन खिलजी और ये पद्मिनी, और किसकी पत्नी थी? राव रतन सिंह की पत्नी थी। इसके सेनापति कौन थे? ये चाचा और भतीजा थे, जो इसके चाचा भतीजा लगते थे। ये सिंगलदीप की राजकुमारी थी, ठीक है, गंधर्व सेन की बेटी थी, और वहां से राव रतन सिंह पासे के खेल में इसको जीत कर लाया था, ठीक है। बहुत सुंदर हुआ करती थी जमाने में। अंत में किसकी विजय हो जाती है? इसमें अलाउद्दीन खिलजी की विजय हो जाती है। क्या हो जाती है? अलाउद्दीन खिलजी इस युद्ध में विजय हो जाता है और चित्तौड़गढ़ पर इसका अधिकार हो जाता है। किसका? और चित्तौड़गढ़ का नाम बदलकर क्या कर देता है ये? चित्तौड़गढ़ का नाम बदलकर अपने पुत्र खिज्र खां को यहाँ पर नियुक्त कर देता है और यहाँ पर नाम बदलकर क्या कर देता है? खिजराबाद कर देता है। चित्तौड़गढ़ का नाम क्या कर देता है ये? चित्तौड़ का नाम, चित्तौड़गढ़ का नाम खिजराबाद कर देता है। क्या कर देता है? खिजराबाद कर देता है, ठीक है, खिजराबाद कर देता है, ठीक है। कौन कर देता है भाई? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा चित्तौड़गढ़ का नाम बदलकर क्या कर दिया जाता है? खिजराबाद कर दिया जाता है। विशेष रूप से ध्यान रखना है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं। अब कहाँ कहाँ आक्रमण करता है, इसकी और विजयों का उल्लेख करें, और विजय कहाँ कहाँ है भाई, चलिएगा देखिएगा। इसके बाद ये चित्तौड़गढ़ के बाद सिवाना की ओर आगे बढ़ता है और सिवाना के ऊपर आक्रमण करता है। किसके ऊपर आक्रमण करता है? सिवाना। ये राजस्थान के आक्रमण चल रहे हैं भाई। किसके आक्रमण चल रहे हैं? राजस्थान की। सिवाना, सिवाना पर विजय, सिवाना पर विजय पड़ता है या सिवाना पर आक्रमण के, ठीक है, सिवाना पर, सिवाना पर आक्रमण। और सिवाना पर जो आक्रमण करता है प्यारे दोस्तों तेरह सौ आठ में करता है। कब करता है? तेरह सौ आठ ईस्वी। कब करता है भाई? तेरह सौ आठ ईस्वी में। इस समय सिवाना का जो सिवाना कहाँ पर पड़ता है? ये बाड़मेर में पड़ता है, बाड़मेर में पड़ता है, बाड़मेर में पड़ता है। और बाड़मेर कहाँ पर है? राजस्थान में। कहाँ पर है भाई? राजस्थान में है। और यहाँ का जो शासक था, सिवाना का जो शासक था प्यारे दोस्तों, सिवाना का शासक इस समय सिवाना का शासक, ठीक है, यहाँ का जो शासक देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों कौन था? शीतल देव। भाई यहाँ का सिवाना का शासक शीतल देव था। कौन था? शीतल शीतल देव। शीतल देव यहाँ का शासक था। यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी वर्सेज कौन होता है? शीतल देव। कौन? शीतल देव। शीतल देव दोनों के बीच में युद्ध होता है। कौन विजय हो जाता है यहाँ पर? यहाँ पर विजय हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी। और यहाँ पर सिवाना पर अधिकार हो जाता है किसका? अलाउद्दीन खिलजी का। ये सिवाना बाड़मेर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है भाई? सिवाना बाड़मेर में पड़ता है। और सिवाना बाड़मेर में पड़ने के पश्चात बात करें, ठीक है, चलेगा शीतल देव चौहान, ठीक है, यहाँ पर आक्रमण किया और आक्रमण करने के पश्चात शीतल देव यहाँ का शासक था। और सिवाना का नाम बदलकर किसका किसका सिवाना, सिवाना का नाम क्या कर देता है भाई? ये सिवाना का नाम बदल देता है। सिवाना का नाम बदलकर खेराबाद कर देता है। सिवाना का नाम क्या कर देता है? खेराबाद कर देता है। क्या कर देता है? खेराबाद कर देता है। खेराबाद कर देता है। ठीक है, कौन कर देता है? अलाउद्दीन खिलजी सिवाना का नाम बदलकर खेराबाद कर देता है। इस तरीके से सिवाना का शासक शीतलदेव चौहान पराजित हो जाता है। और पराजित हो जाने के पश्चात इसके बाद जो आक्रमण करता है प्यारे दोस्तों, ये इसके बाद नेक्स्ट आक्रमण की बात करें तो देवगिरी पर आक्रमण। फिर दूसरा देवगिरी पर आक्रमण किस पे बात करें? देवगिरी पे आक्रमण तेरह सौ सात में किया जाता है। भाई कब किया जाता है? तेरह सौ सात में देवगिरी पर आक्रमण करता है। किस पर आक्रमण करता है? देवगिरी पर। देवगिरी पर आक्रमण। देवगिरी पर आक्रमण की बात करें तो तेरह सौ सात में करता है। इसके बाद दोबारा ये आक्रमण करता है तेरह सौ सात में देवगिरी के ऊपर, और देवगिरी के ऊपर आक्रमण करता है। इस समय यहाँ पर कौन था शासक? राव चंद्रदेव। कौन था भाई? राव चंद्रदेव शासक था। इसकी पुत्री थी इलपाली। कौन? इसकी पुत्री थी राव चंद्रदेव। यहाँ का जो शासक था प्यारे दोस्तों, शासक की बात करें यहाँ का शासक कौन था? राव चंद्रदेव। कौन था? रामचंद्रदेव। कौन था? रामचंद्र देव। रामचंद्र देव यहाँ का शासक था। और बात करें तो यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी किस किसके मध्य युद्ध होता है? वर्सेज रामचंद्र देव। कौन? रामचंद्र देव। और इस युद्ध में कौन विजय हो जाता है? इस युद्ध में विजय कौन हो जाता है भाई? आपका अलाउद्दीन खिलजी विजय हो जाता है। और इसकी एक पुत्री थी, की पुत्री थी विल्लपाली। कौन थी? इसकी पुत्री थी। और इसकी पुत्री जो है कौन थी प्यारे दोस्तों? इसका पुत्री होने के साथ साथ पुत्री के इल्लपाली का विवाह ये अलाउद्दीन अपने कर लेता है। इल्लपाली कौन? इल्लपाली। इसकी एक पुत्री हुआ करती थी इल्लपाली। इल्लपाली से अलाउद्दीन खिलजी विवाह कर लेता है। इल्लपाली से इल्लपाली इल्लपाली से अलाउद्दीन खिलजी विवाह कर लेता है। क्या कर लेता है? विवाह कर लेता है। अर्थात इसकी पुत्री थी, इस पुत्री से विवाह कर लेता है। कौन कर लेता है? अलाउद्दीन खिलजी विवाह कर लेता है इल्लपाली से। कहाँ पर? देवगिरी आक्रमण। देवगिरी आक्रमण कहाँ इस समय कब हुआ था भाई? तेरह सौ सात में आक्रमण करता है देवगिरी के ऊपर। देवगिरी के ऊपर आक्रमण करने के पश्चात ये इससे सेनापति कहा जाता है, ठीक है। और इस समय आक्रमण करते हैं, ठीक है। और इस समय इसका सेनापति की बात करें, किसकी बात करें भाई? सेनापति। सेनापति कौन था इस समय? सेनापति की बात करें, सेनापति, और सेनापति कौन था इस समय? मलिक काफूर। कौन था? मलिक काफूर। इस समय इसका सेनापति था मलिक काफूर, और मलिक काफूर के द्वारा इस विजय को श्रेय दिया जाता है। इसके विजय का श्रेय किसको दिया जाता है? मलिक काफूर द्वारा इसको जीत लिया जाता है। इसके किसको? तेरह सौ सात में देवगिरी पर विजय प्राप्त कर लेता है। तो इस प्रकार से खूब सारी विजय हो जाती है। आक्रमण करता है देवगिरी पर, और क्या करता है? कर्ण बघेला की पुत्री देवल देवी के साथ भी किस तरह का चलेगा। अब और बात करें तो नेक्स्ट तेरह सौ नौ की बात करें, की बात करें भाई तेरह सौ नौ की। तेरह सौ नौ में किसके ऊपर आक्रमण करता है? ये तेलंगाना के ऊपर आक्रमण करता है। दक्षिण भारत में तेलंगाना विजय प्राप्त करता है। किसकी? तेलंगाना, तेलंगाना, तेलंगाना पर विजय प्राप्त करता है। तेलंगाना पर आक्रमण पर आक्रमण ठीक है, कब करता है? तेरह सौ नौ में। तेरह सौ नौ में ये किसका तेलंगाना तेलंगाना पर आक्रमण करता है मलिक काफूर के नेतृत्व में। यहाँ पर का शासक था प्रताप रुद्रदेव। कौन था भाई? यहाँ का शासक था प्रताप रुद्रदेव। कौन था यहाँ का शासक की बात करें, तेलंगाना के शासक की बात करें, यहाँ का जो शासक था कौन था? यहाँ का शासक, शासक की बात करें तो प्रताप रुद्रदेव सेकंड, प्रताप प्रताप रुद्रदेव कौन था भाई? प्रताप रुद्रदेव। प्रताप रुद्रदेव यहाँ का प्रताप रुद्रदेव सेकंड था। और प्रताप रुद्रदेव सेकंड के साथ कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी वर्सेज कौन करता है यहाँ पर? प्रताप रुद्रदेव। प्रताप रुद्रदेव प्रताप रुद्रदेव को कहा जाता है कि ये जो आक्रमण किया जाता है अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति कौन था इसमें? सेनापति की बात करें तो यहाँ पर भी सेनापति कौन होगा? मलिक काफूर। सेनापति कौन था भाई यहाँ पर? मलिक काफूर। सेनापति मलिक काफूर, मलिक काफूर कौन था भाई? मलिक काफूर। और मलिक काफूर इस युद्ध को में क्या कर लेता है? इस युद्ध में विजय प्राप्त कर लेता है। क्या होती है? इस युद्ध में विजय प्राप्त कर लेता है। विजय प्राप्त करके प्रताप रुद्रदेव को क्या कर लेता है? बंदी बनाकर ले आता है। क्या कर लेता है? बंदी बनाकर बनाकर दिल्ली लाता है। कहाँ लाता है भाई? दिल्ली लाता है। दिल्ली ले आता है, ठीक है। और कहा जाता है कि इसे सोने की जंजीरों में बांध कर लाता है। किसमें लाता है? सोने की जंजीरों में बांध कर लाता है, सोने की जंजीरों में बांध कर लाता है, जंजीरों में बांध कर लाता है, में बांध कर लाता है, बांध कर लाता है, ठीक है। सोने की जंजीरों में बांध कर लाता है, जंजीरों में में सोने की जंजीरों में बांध कर लाता है प्रताप रुद्रदेव को। और आपको पता है कि इसी समय कहा जाता है अलाउद्दीन खिलजी को कोहिनूर हीरा, कोहिनूर हीरा प्राप्त होता है। इसी समय क्या अलाउद्दीन खिलजी को कोहिनूर हीरा प्राप्त हो जाता है। और कोहिनूर हीरा प्राप्त होने के साथ साथ प्यारे दोस्तों यहाँ पर इसकी राजधानी थी वारंगल, और वारंगल पर भी अधिकार कर लेता है। यह दक्षिण भारत की जो राजधानी हुआ करती थी वारंगल, क्या थी? दक्षिण भारत की जो राजधानी बनाता है ये राजधानी, दक्षिण भारत में राजधानी क्या बनाता है ये? वारंगल को बनाता है, राजधानी। ठीक है, राजधानी किसको बनाता है? वारंगल को बना लेता है। वारंगल को किसको बनाता है? वारंगल को राजधानी बना लेता है, ठीक है। वारंगल को राजधानी बना लेता है और वारंगल को राजधानी बनाने के पश्चात इस पर अधिकार कर लेता है। अधिकार कर लेने के पश्चात इसको हीरा जो कोहिनूर हीरा है अलाउद्दीन खिलजी के हाथ लग जाता है। इसी समय इसी समय ये जो प्रताप रुद्रदेव था ये कौन सा हीरा लेकर आया था भाई? ये कोहिनूर हीरा लेकर आता है। और कोहिनूर हीरा इससे प्रताप रुद्रदेव से कौन ले लेता है? अलाउद्दीन खिलजी ले लेता है। इसी समय कोहिनूर हीरा कोहिनूर हीरा अलाउद्दीन खिलजी अलाउद्दीन खिलजी के हाथ लग जाता है, ठीक है, लग जाता है, ठीक है। कोहिनूर हीरा किसके हाथ लग जाता है? अलाउद्दीन खिलजी के हाथ लग जाता है। अब क्या कंडीशन है प्यारे दोस्तों, वही कोहिनूर हीरा इसमें आगे चलकर वो चलेगा। नेक्स्ट बात करें जालोर विजय की बात करें भाई, जालोर जालोर विजय या जालोर पर आक्रमण, जालोर पर आक्रमण, जालोर पर आक्रमण की बात करें तो प्यारे दोस्तों जालोर कहाँ पर पड़ता है? आपके राजस्थान में पड़ता है। जालोर कहाँ पर पड़ता है? ये पड़ता है राजस्थान में। कहाँ पर पड़ता है भाई? राजस्थान में पड़ता है। और राजस्थान में इस समय यहाँ का जो जालोर का शासक था वो कौन था भाई? यहाँ का शासक था कौन था? यहाँ का शासक क्या नाम? कान कानड़देव प्रचंड। कौन सा? कानड़देव चौहान। कौन था यहाँ का शासक की बात करें तो शासक शासक कौन था यहाँ का? यहाँ से का शासक था कानड़देव चौहान, कानड़देव चौहान, कानड़देव चौहान यहाँ का शासक था, कहाँ का? जालोर का। और जालोर का शासक होने के पश्चात कहा जाता है यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी वर्सेज किसके बीच? कानड़देव के बीच, कानड़ देव चौहान चौहान के बीच युद्ध होता है। युद्ध होने के पश्चात यहाँ पर विजय किसकी होती है? अलाउद्दीन खिलजी। इस समय यहाँ का, का जो सेनापति था, कहा जाता है कि इसका नाम बदलकर कमालुद्दीन गुर्ग। क्या इसका सेनापति था? किसका? इसका सेनापति की बात करें, सेनापति कौन था इस समय? यहाँ का सेनापति था कमालुद्दीन गुर्ग। अलाउद्दीन खिलजी का कमालुद्दीन गुर्ग। किसके नेतृत्व में किया गया था यह आक्रमण? कमालुद्दीन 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 गुर्ग। कमालुद्दीन गुर्ग इस युद्ध में विजय प्राप्त कर लेता है और विजय प्राप्त कर लेने के पश्चात कहाँ का? जालोर का नाम बदलकर, इसका जालोर का नाम बदलकर बदल कर जलालाबाद कर देता है, बदलकर जलालाबाद कर देता है, जलालाबाद क्या कर देता है मेरे दोस्तों? जलालाबाद कर देता है, कर देता है। क्या कर देता है? जालोर का नाम बदलकर जलालाबाद कर देता है। कौन कर देता है? कमालुद्दीन गुर्ग। अर्थात यहाँ पर किसका अधिकार हो जाता है? यहाँ पर वापस इसका अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो जाता है। अलाउद्दीन खिलजी इस युद्ध में विजय प्राप्त कर लेता है। वैसे तो काफी लंबी चौड़ी कहानी है, कमालुद्दीन गुर्ग की बात करें या कानड़देव चौहान की बात करें तो बात ऐसे होती है कि कई बार पहले तो इसके मित्रवत संबंध हुआ करते थे किसके? अलाउद्दीन खिलजी के और कानड़देव चौहान के। लेकिन जब एक बार सेना कहाँ से, गुजरात से लूट का माल लेकर आ रहे थे, लूट कर आ रहे थे, गुजरात से इसकी सेना आ रही थी, तो कहा जाता है कि वीरमदेव की का बेटा था वीरमदेव, तो ये कानड़देव चौहान अपनी सेना भेजता है और सेना भेजने के पश्चात उनको लूट लेता है। तो लूट के माल को ये लूट लेता है। लूट लेने के पश्चात इसकी सेना को मिलती है भाई अलाउद्दीन खिलजी को मिलती है, कारण ये नाराज हो जाता है। नाराज हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों, और इससे यहाँ से राज्य से गुजरने पर टैक्स वसूल भी करता है। ये कौन? इस राज्य से गुजरने पर सेना इधर से जाएगी तो टैक्स वसूल किया जाएगा। ऐसी मान्यता है कि जब इसने टैक्स वसूल किया और इसके सेनापति को लूट लिया, तो अब लूट लेने के पश्चात कहा जाता है कि वो नाराज हो जाता है और इसी कारण ये वो सबक सिखाना चाहता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। किसको? इसके मित्रवत व्यवहार होने के कारण इसके पास कई बार पत्र भी लिखता है कि आजा के कानड़देव चौहान मेरे साम्राज्य में उपस्थित हो, यानी कि मेरे दरबार में उपस्थित हो और अधीनता स्वीकार कर ले। नहीं, लेकिन ये कभी नहीं गया। एक बार चल भी जाता, चल ये तो नहीं गया, लेकिन इसने अपने पुत्र को भेज दिया वीरमदेव था, और वीरमदेव को भेज देता है कौन? कानड़देव चौहान। और वीरमदेव को भेज देने के पश्चात इसकी इसकी पुत्री थी, इसकी इसकी पुत्री थी अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के पुत्री का दिल के ऊपर आ जाता है भाई। वीरमदेव वहां पर राज दरबार में उपस्थित होता है। कहा जाता है बढ़िया हट्टा कट्टा उल्लू का पट्टा, बढ़िया सुंदर नवयुवक था, राजपूती था, लंबा चौड़ा शरीर वाला था। तो कहा जाता है कि इसके ऊपर किस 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 के ऊपर प्यारे दोस्तों, वीरमदेव के ऊपर इसका दिल आ जाता है, की पुत्री का, अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री का दिल आ जाता है और उसे वो वहां पर कर बैठती है, प्यार कर बैठती है। और अलाउद्दीन खिलजी फिर काफ़ी समझाता है इसको, किसको, अपनी पुत्री को, लेकिन उसको समझ में नहीं आता कि नहीं कि मेरे को तो यही चाहिए, मैं इस शादी करूंगा तो इसी करूंगी। लेकिन कहा जाता है कालांतर में ये नहीं मानता है और ये वहां से छोड़कर आ जाता है। वीरमदेव भी वीरमदेव से जाकर कहती है कि भाई मेरे से विवाह कर ले, लेकिन वीरमदेव भी मना कर देता है विवाह करने से। अलाउद्दीन खिलजी वीरमदेव को समझाता है लेकिन समझ में नहीं आती, तो वहाँ से चुपके से अलाउद्दीन खिलजी वहाँ से वहाँ से दिल्ली से निकलकर कहाँ आ जाता है, वीरमदेव जालोर आ जाता है। जालोर आ जाने के पश्चात फिर पीछे से सेना भेजता है और उसके कारण जो है क्या होता है कि गुलविस्त इसकी दाई माँ थी, इसकी दाई माँ थी भाई अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री की दाई माँ थी, और इसी दाई माँ के द्वारा को पालन पोषण किया था। ये सेना भेजता है एक बार तो उसको पराजित करने के लिए आती है, लेकिन ये नहीं कर पाती। इसका सही स्वागत करके वह अलाउद्दीन ये कानड़देव चौहान वापस भेज देता है। तो बेइज्जती समझती है, कौन समझती है, गुलविस्त अपनी सेना को वापस भेजने के बाद बेइज्जती समझती है। तो कहा जाता है कि फिरोजा फिरोजा अलाउद्दीन की पुत्री थी और फिरोजा खुद सेना लेकर कहाँ आ जाती है, तो लड़ने के लिए यहाँ पर कानड़देव को के पुत्र वीरमदेव को सबक सिखाने के लिए आ जाती है। और जब वीरमदेव इस युद्ध में मारा जाता है, मार मारा जाने के पश्चात इससे विवाह नहीं किया जाता, तो इस कारण भी ठीक है वीरमदेव की पार्थिव देव को वहाँ दिल्ली ले जाया जाता है और हिंदू शाही सत्कार से इसका अंतिम संस्कार किया जाता है। अंतिम संस्कार करने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या किया जाता है, जो फिरोजा थी अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री, वो यमुना में छलांग लगाकर अपनी यह लीला समाप्त कर देती, अपना जीवन समाप्त कर देती, कूद जाती, मर जाती, मतलब वीरमदेव के चक्कर में। इसका पुत्र था, इसका पुत्र कौन था, वीरमदेव। इस वीरमदेव के चक्कर में, ठीक है, वीरमदेव के चक्कर में, ठीक है। और पुत्री किसकी थी, अलाउद्दीन खिलजी। एक की एक की पुत्री कौन थी, पुत्री थी फिरोजा। कौन थी भाई, फिरोजा। ये फिरोजा और इनके बीच में, दोनों के बीच में क्या हो जाता है, प्रेम हो जाता है। क्या हो जाता है, प्रेम हो जाता है। ये आत्महत्या कर लेती है। क्या कर लेती है, आत्महत्या कर लेती है, ठीक है, यमुना में कूद, ठीक है। जब ये प्राप्त नहीं होता तो ये आत्महत्या कर लेती है, ठीक है। इस कारण भी ये आक्रमण करना चाहता था, किसके ऊपर, जालूर के ऊपर। ठीक है दोस्तों, ये पूरी की पूरी कहानी समझ में आई होगी आपको। इसके पश्चात हम बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, अब क्या करेगा ये, मालवा पर विजय, यहाँ यहाँ पर कब किया था, तेरह सौ ग्यारह में, तेरह सौ ग्यारह में, ठीक है। जालोर पर, मालवा पर तेरह सौ पाँच में कब किया, मालवा पर विजय। मालवा पर विजय की बात करें, मालवा पर विजय तेरह सौ पाँच में कर, कब करता है भाई, मालवा पर विजय कर लेता है तेरह सौ पाँच में। मालवा की बात करें तो कहा जाता है कि यहाँ का जो शासक था महालक देव था और इसका सेनापति था कोका। कौन था? के बीच होता है अलाउद्दीन खिलजी, यहाँ का शासक। सबसे पहले तो यहाँ का क्या शासक, यहाँ का शासक की बात करें महालक देव। कौन था? महालक देव। इसका सेनापति था, इसका सेनापति इसका सेनापति हुआ करता था कोका। कौन हुआ करता था भाई? कोका। इसका सेनापति, इसका सेनापति कोका था। ये युद्ध होता है अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी वर्सेज कौन, यहाँ पर महालक देव। कौन? महालक देव के बीच युद्ध होता है। महालक देव, महालक देव के बीच युद्ध होता है और महालक देव के बीच की युद्ध होने के बाद किसमें विजय प्राप्त हो जाता है, कौन विजय प्राप्त कर लेता है भाई? यहाँ पर विजय प्राप्त करता है अलाउद्दीन खिलजी। और अलाउद्दीन खिलजी के हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या होता है, अलाउद्दीन खिलजी का यहाँ पर जो सेनापति था एन उल मुल्तानी था, एन उल मुल्तानी। यहाँ पर सेनापति कौन था इसका? अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति। यहाँ पर भी सेनापति कौन था भाई? एन उल मुल्तानी, एन उल मुल्तानी यहाँ पर सेनापति था, ठीक है। और यहाँ पर सेनापति कौन था भाई? अलाउद्दीन खिलजी का एन उल मुल्तानी था, जिसने इस महालक देव को पराजित कर दिया और पराजित करने के पश्चात मालवा पर अधिकार कर लिया, ठीक है। तेरह सौ चार में अलाउद्दीन खिलजी ने सिरी को राजधानी बना लिया था। कहा जाता है कि सिरी को राजधानी बना लिया था, इस कारण भी ये युद्ध देखने को मिलता है। चलिए और कोई, चलिए प्यारे साथियों नेक्स्ट बात करते हैं। तो ये लगभग लगभग मुख्य मुख्य विजय हैं, काफी सारी विजय प्राप्त कर की थी इसने, बहुत सारा बहुत बड़ा साम्राज्य विस्तारित किया था। इसे इस साम्राज्य को खिलजी क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहा जाता है? इस साम्राज्य को खिलजी क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, या फिर कहें तो इस वंश को, खिलजी वंश को किसके नाम से जाना जाना जाता है? खिलजी क्रांति के नाम। खिलजी खिलजी वंश को खिलजी क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखना है, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, खिलजी वंश को खिलजी क्रांति के नाम से जाना जाता है, खिलजी क्रांति भी कहा जाता है, क्रांति कहा जाता, ध्यान रख लेना ये, ठीक है, इस रूप से। अब बात करें राजत्व सिद्धांत की, की बात करें राजत्व सिद्धांत की, किस प्रकार से क्या क्या सिद्धांत चलाए इसने, राजत्व सिद्धांत या फिर राजत्व जो है राज व्यवस्था किस प्रकार से चलाई गई। सबसे पहले हम जिक्र करें प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है। सबसे पहले हम जिक्र करें राजनीति को धर्म से अलग रखा इसने, क्या किया, राजनीति को धर्म से अलग रखा और सामाजिक उत्सवों को बंद कर दिया गया, भांग शराब पाशा खेल को बंद कर दिया गया। ठीक है, क्या क्या देखने को प्यारे दोस्तों, राजनीति को धर्म से अलग कर दिया, राजनीति को धर्म से अलग कर दिया, दोनों को अलग कर करके कहा जाता है कि यहाँ पर जो धार्मिक उत्सवों को बंद कर दिया गया, धार्मिक उत्सव मनाए जाते थे या फिर सामाजिक जो उत्सव मनाए जाते थे उनको पूर्णतया बैन कर दिया गया। और जो नशा किया जाता था, भांग शराब और एक गेम खेला जाता था पासा, जानते हो जो शतरंज की तरह वो पासा का गेम होता था जो महाभारत में धृतराष्ट्र और युधिष्ठिर वगैरह खेलते रहते, वो वो वाला गेम जो कहा जाता है कि ये सिद्धांत सॉरी ये ये काम भी इसके द्वारा किए गए थे। मुख्य मुख्य बातें कर लेते हैं, चलिए जो मुख्य मुख्य बातें हैं वो लिख देता हूँ। एक तो राजनीति को धर्म से अलग कर लिया, क्या कर लिया भाई, राजनीति को धर्म से अलग कर दिया। ठीक है, तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना है, राजनीति को राजनीति को धर्म से अलग कर दिया। ठीक है, दूसरी बात करें, राजनीति को धर्म से अलग कर दिया। और दूसरी बात करें, सामाजिक उत्सवों को बंद कर दिया गया, सामाजिक सामाजिक उत्सवों को उत्सव को बंद कर दिया गया, बंद किया गया। ठीक है, और नेक्स्ट बात करें, शराब शराब भांग शराब भांग व पासा जो खेल है को बंद किया गया, को पाबंद कर दिया गया। ठीक है, ये मुख्य मुख्य चीजें हैं जो इस पर बैन लगा दिया गया। किसके द्वारा लगाया गया भाई, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाया गया। ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बैन लगा दिया गया। और बात करें इसके द्वारा क्या क्या निर्माण करवाया गया, तो मुख्य रूप से इसके निर्माण कार्य की बात कर लें, मोटे मोटे दो चार जो निर्माण कार्य हैं।
निर्माण कार्य, ठीक है, निर्माण कार्य किस क्या क्या करवाए गए, चलिए सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं। निर्माण कार्य की बात करें तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर जमयत खाना मस्जिद का निर्माण करवाया गया। क्या? जमयत जमयत खाना मस्जिद का निर्माण करवाया, मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? एके ने, अलाउद्दीन खिलजी ने। और बात करें जमयत खाना मस्जिद का निर्माण करवाया, अलाई दरवाजा बनवाया। क्या? अलाई अलाई दरवाजा अलाई दरवाजा का निर्माण करवाया। क्या करवाया भाई? अलाई दरवाजे का निर्माण करवाया। इसे कहा जाता है इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? इस्लामी वास्तुकला का रत्न भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? इस्लामी वास्तुकला का इस्लामी इस्लामी वास्तुकला वास्तुकला का रत्न कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहा जाता है। किसको? अलाई दरवाजे को। ठीक है, ये भी किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा निर्मित करवाया गया। और चर्चाएं करें तो कहा जाता है सीरी का किला बनवाया। क्या बनवाया भाई? सीरी किला बनवाया, सीरी दुर्ग बनवाया बनवाया ठीक है, सीरी के किले का निर्माण करवाया। और बात करें सीरी के किले के साथ साथ कहा जाता है कि यहाँ पर हजार खंभों का महल बनवाया। क्या बनवाया? हजार हजार खंबा हजार खंबा महल बनवाया, हजार खंबा महल बनवाया। और चर्चाएं करें, हजार खंबा महल का निर्माण इसके द्वारा करवाया गया। देवी अधिकार के सिद्धांत को अलाउद्दीन खिलजी ने चलाया। क्या? देवी अधिकार के सिद्धांत को देवी अधिकार के सिद्धांत को सिद्धांत को अलाउद्दीन खिलजी ने चलाया ने चलाया देवी अधिकार के सिद्धांत को अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा चलाया गया। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। तो ये सारी चीज़ें किसके बारे में जानकारी देती है हमें? अलाउद्दीन खिलजी के बारे में जानकारी देती है और क्या क्या इसके द्वारा करवाया गया ये सारी जानकारियाँ हमें प्राप्त होती है। और बातें करें तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों इसने एक उपाधि भी धारण की, जो कहा जाता है कि क्या कहा जाता है, देखिए सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की थी अलाउद्दीन खिलजी की उपाधि धारण की थी। उपाधियों की हम चर्चाएं कर चुके हैं, लेकिन भी ध्यान रखना। सिकंदर ए शानी की उपाधि, सिकंदर सिकंदर ए सिकंदर ए शानी की उपाधि उपाधि अलाउद्दीन खिलजी ने धारण की। ठीक है, द्वितीय सिकंदर इसका मतलब होता है धारण की। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ये सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण करने वाला शासक माना जाता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। और चर्चाएं करें, कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा दो नवीन कर लगाए गए। तो कितने भाई? दो नवीन कर लगाए गए। एक तो कौन सा? चराई कर, चराई कर, और दूसरा कर जो है, एक तो चराई कर लगाया गया, दूसरा कर लगाया गया गदी कर या गड़ी कर। कौन सा? गड़ी कर। कौन सा? गड़ी कर। चराई कर क्या होता था? ये पशुओं के चराने से लिया जाता था, ठीक है? दुधारू पशुओं पर लिया जाता था। और ये किससे लिया जाता था भाई? ये दुधारू पशुओं से वालों से लिया जाता था, से लिया जाता था ये दुधारू दुधारू पशुओं पर पशुओं पर लिया जाता था। दुधारू पशुओं का मतलब जिसका कि जानवर दूध देने वाले होते थे, यानी कि भैंस गाय वगैरह है, दुधारू पशुओं पर कौन सा चराई कर, इनकी चरने पर दूध देते थे, कर लिया जाता था। गड़ी कर की बात करें तो गड़ी कर कहा जाता है कि ये जमीन या फिर जमीन को तो छोड़ो, इस घरों पर लिया जाता था। घर घर हुआ, हवेली हुई, जो महल है, घर या महल पर लिया जाने वाला कर, या घर या झोपड़ी पर, भाई घर घरों व झोपड़ियों पर, झोपड़ी पर लिया जाता है। ठीक है, ये विशेष ध्यान रखना है। दो प्रकार के कर हैं, ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लागू किए गए थे। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी की बात करें तो जनवरी तेरह सौ सोलह में हो जाती है अलाउद्दीन खिलजी की एक की मृत्यु। एक की मृत्यु कब हो जाती है? पाँच जनवरी पाँच जनवरी तेरह सौ सोलह को हो जाती है अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हो जाती है भाई? पाँच जनवरी तेरह सौ सोलह को हो जाती है। इसके बाद में कोई विशेष रूप कोई शासक, ऐसा कोई शासक देखने को नहीं मिलता जो इसके साम्राज्य को संभाल सके। के पश्चात देखें तो कहा जाता है एक अयोग्य उत्तराधिकारी से मिले और कहा जाता है कि यहाँ पर खिलजी का पतन भी हो जाता है धीरे धीरे। किस प्रकार से होता है थोड़ा सा इस कर लेते हैं। तो साथ जो शासक बनता है प्यारे देखिए, यहाँ पर शासक की क्या किया जाता है, शिहाबुद्दीन अमर तेरह सौ सोलह में शासक बनता है। कौन बनता है? शिहाबुद्दीन, शिहाबुद्दीन अमर, शिहाबुद्दीन अमर तेरह सौ सोलह में शासक बनता है, लेकिन अयोग्य था। क्या था भाई? अयोग्य था। तो कहा जाता है कुछ ही समय के लिए, कुछ अल्पकालीन समय के लिए ये शासक रहता है। वास्तविक सत्ता तो समय मलिक काफूर के हाथ में होती है, के हाथ में होती है, मलिक काफूर में हाथ में होती है। और मुबारक खिलजी क्या कर देता है? कौन कर देता है भाई? मुबारक खिलजी इसकी हत्या करती है। समय इस समय वास्तविक सत्ता वास्तविक सत्ता वास्तविक सत्ता मलिक काफूर मलिक काफूर के हाथ में होती है, के हाथ में थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करें, जो वास्तविक सत्ता किसके हाथ में थी? मलिक काफूर के हाथ में। और बात करें मुबारक खिलजी इसकी हत्या कर देता है। मुबारक मुबारक खिलजी कौन कर देता है भाई? मुबारक खिलजी इसकी क्या कर देता है? कि हत्या कर देता है। ठीक है, हत्या कर मुबारक खिलजी के द्वारा इसकी हत्या कर दी गई। हत्या कर देने के पश्चात क्या होता है, तो ये कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी शासक बन जाता है। कौन बन जाता है इसके बाद? कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। कौन बन जाता है? कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी शासक बन जाता है भाई। ये तेरह सौ सोलह में अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु होने के बाद ये बना, और इसके पश्चात तेरह सौ बीस तक ये शासक बनता है। और अंत में ये कहा जाता है खिलजी वंश का अंतिम शासक माना जाता है। ये खिलजी खिलजी वंश का वंश का अंतिम शासक अंतिम शासक था। क्या था भाई? खिलजी वंश का अंतिम शासक था। चार साल तक ये शासन करता है। उसके पश्चात क्या होता है कि ये बावड़िया था ही सही, अपने आप को खलीफा घोषित कर देता है। क्या कर देता है? अपने आप को खलीफा घोषित कर देता है। खुद नग्न अवस्था में आ जाया करता था दरबार में। कई बार महिलाओं का वह वस्त्र धारण करके कहाँ आ जाया करता था? राज दरबार में आके दौड़ लगाया करता था, ऐसे काम किया करता था। तो ये क्या, यह दरबार में दरबार में नग्न अवस्था में नग्न अवस्था में वह महिलाओं के वेश में महिलाओं के वेश में कई बार आ जाया करता था, कई बार कई बार आ जाता था, ठीक है। और उसने उसने स्वयं को खलीफा घोषित कर दिया। क्या कर दिया? खलीफा, यानी कि जो खलीफा है ये मुस्लिम धर्म का सबसे बड़ा गुरु हुआ करता था, जो अरब प्रदेशों में बैठा करता था भाई, उसने स्वयं को खलीफा घोषित कर दिया। क्या कर दिया भाई? घोषित कर दिया। ने कर दिया भाई मुबारक खिलजी ने। तो ये स्वयं को खलीफा घोषित कर देता है। अंत में कहा जाता है प्यारे दोस्तों, क्या होता है कि तो हत्या कर दी जाती है खुसरो खां के द्वारा, इसकी हत्या कर दी जाती है के द्वारा, खुसरो खां के द्वारा। खुसरो खां ने इसकी हत्या कर दी, ने मुबारक खिलजी की हत्या कर के क्या हो जाता है, अंत हो जाता है। ये शासक माना जाता है। खुसरो खां पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण करता है। क्या करता है भाई? खुसरो खां पैगंबर के सेनापति उपाधि धारण करता है, ठीक है। ये खिलजी वंश समाप्त हो जाता है प्यारे दोस्तों। के साथ नेक्स्ट तुगलक वंश चलेगा और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में प्यारे साथियों। आज के लिए इतना ही काफ़ी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों। बने रहिए dj sir classes के साथ, जुड़े रहिए और क्लासों को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय।